और मैं कोशिश करूँगा आपको टाइम मशीन में बैठा कर उस समय में ले जाने की जहां पर जाकर आपको बहुत अच्छा लगेगा आपके जीवन के अगले 12 से 13 मुझे चाहिए मुबाइल अगर हो सके तो आफ तो ना कर पाएंगा आप उसको सकते हैं और बाची मत कीजेगा वेर से जुड़ने की कोशिश कीजेगा क्योंकि अगर एक सिरा चुड़ गया तो आप गुम जाएंगे तो गुमिएगा ने और एक कहानी जो वेरे बच्पल का किस्सा कीकत वो आप लोगों तक लेकर आ रहा हैं। सुनिएगा कहानी का शिर्शत है, बेरों वाली शबरी के बेर आपने सुने होटें, यह बेरों वाली शबरी है बच्पर जीवन के खेट में हमेशा हरा रहने वाला वो खेजड़ी का पेड़ है जो उस समय भी हरा बना जाता है जब हालातों की घर्मी किसी नई कोपल को फूट लेने हुटे मधूर यादों का ऐसा गुंदस्ता जिसके अंदर सुन्दर फूल सजे होते हैं अलग-अलग रंग और अलग-अलग खुश्वों के फूल यादों के पूल अपने आपने अलग रंग और महग से बर जिन पर मन का भौरा डोल डोल कर मुस्कुराहटों का शह दिखता किया करता है इन यादों के खुश्प पर यादों के फूलों पर कभी-कभी नैनों की ओस करते हैं और रुमांचित कर देने वाली एक सिहरन शरीद को अचानक उस म मायाविकाल नहीं था तो तो अब भी हमें बच्पन की कुछ हटुथ घटित हो चुकने के बाद लिए असंभव सिब्स और wilig नहीं था क्यों हमारा मन यादों के इनो तोड़ पड़ता है यदि मायवी नहीं था तो बच्पन की बहुत सारी खाई हुई चीज़ों का स्वार आज भी जुवान पर नहीं बच्पन की इनी मदों यादों में से एक है मेरी कप्षा पांच वीर बालत विद्या ने केतन स्कूल में मेरे दाखिला मेरे माता पिदार की अपने बच्पों के स्कूल हर साल बदलवाने की अजीब सी निति के कारण होती हाला कि बहुता स्कूल बदलवाने का कारण अड़ावस-पड़ावस की मैलाएं हुआ करती थी जो मेरी माता जी को उ उन्हें लगता कि उनके लौते पुत्र को शहर के सभी दोनाचारियों का ध्यान मिल जाए तो इस स्कूल के एक प्रसिद अध्यापक के दार्माथ जी का नाम सुनकर मीरी माता जी निवेरा उस स्कूल में धात्रा करें कि उनके बारे में कई कहानिया प्रश्री थी जैसे कि उनके पास शीशन की लपड़ी का इस तेल पिलाएवा डंडा है उनकी मार से कई लोगों का मुद्ध सर्जन हो जाता है उनकी पिटाई की हुई आवाज स्कूल के बाहर तक सुनाई दिती है और उनके स्कूल पे रहने के पिधे, वापुस्त्र, शीलवान, भैरेवान, प्रक्षर, राग्याकारी और सत्ते बादी पुत्र के लिए क्यों उन्हें ऐसी विशिस्ट योगताओं वाले सिक्षक की आवशक्ता है जब दाकिला होई गया था तो मन और तन के प्रतेक सामर्थे से मैंने वहां भी अपन सभी के दिलों में अपना स्थान बना है यह स्कूल ऐसी जगे था जा आसपास में जितने वी परिवार थे सभी खेती करने वाले किसान थे और उन्हें सिक्षा के नाम पर किवल नोट पैचान आता था और इतनी ही सिक्षा की छाया उनके बच्चों पर कढ़े थे इसी उस समर्पढ़ाई में फिसटी चात्र खेलों में महारत ही गवा करते थे और पढ़ाई में होशियात केवल सिक्षबों के चहेते परते विशंम्रत में यह मयने नहीं रखता कि आपको तेरे का पहाड़ा आता है तो इस सिदोलिय में यह ज़रूरी नहीं कि आक्को पाध़कों में श्रोसन पिजया का पता है और नहीं एक पकड़दस में यह जानना ज़रूरी है कि राजा अधबर में कितने युद्धों पर फते पाई कि वर पक्का खिलाडी होना ही आपको उन सभी लड़कों में सम्वाद दिला सकता है हाला कि मेरी मांदारी और सब्सक्राइब के गारा मुझे खेल में निर्णाय का पदक्सर मिल जाता था उस समय बाद मुझे अत्री खिलाडी भी बनाया जाने लगा तो हमारे स्कूल की एक खास बात आठी कि हर कमरे में दो कख्षा एक साथ चला करती थी जैसे तीसरी और चोथी पांच्छी और छेटी साथी और आठी और वेरी कख्षा में उस समय शायद कुल बंद्रह या सूला गच्चे पढ़ते थे जिसमें से पांच लड़किया थी और लड़कियों की खेल बड़े विश्चित रुबार करते थे जैसे पैल दून, पत्तर की उट्टे, पूर्सन पा या फिरन ताक्ष्री और इन समय सबसे अलग लंगडी टांग एक ऐसा खेल था जिसे लड़कियों लड़किया मिल कर खेल सके थे बच्पल का वैस समय पढ़ी पधी को लेकर और कुछ पहिलियों को लेकर कभी हम लोग कुलफी से दिखली सरगंडी की डंडियों में रफिल लगाकर नए पैन बनाते तो कभी किये बादी लोगों को खेल देखते थे कुछ दिनों बाद राखी का तुहारा है और चुटी वाले दिन से एक निन कि एक दिन होते ही इसमें मुझसे कहा कि तुम्हें एक मजदार जागे बताओं उसमें हमारा टिफिन वापस बैंग में रखा और मुझे हाथ पकड़कर चुचा बीचे स्कूल से बाहर ले गई भीरे संगरे कान में कहा किसी को कुछ भी मत बताना कहा जा रहे हैं और हम स्कू मैंने अपने जीवां में उतना घना और बेरों से भरा हुआ पेड कभी नहीं दे पीले पीले सुन्दर रोल बेर यूं लग रहे थे जैसे दिपावली के समय चरप पर लगाने वनी जालर को कोई दिन में उस पेड पर रख लेया उस विशाल पेड की हवा से हिलती डालिया मैं यू लग रहा था मानों अपने दौनों हाथ खोल कर हमें आने का निमन तड़ते लिए हम दौनों जट पर दिवार पांद कर अंदर चलिए दोपार होने के कारण आसपास की घरों के लोग सो रहे थे अनीता जंदी से नीचे जड़कर गिरे सही सही बेर उठाकर अपनी जड़ पर डाली से बेरों को तोड़ना शुरूर किया और अपने गुमाल के पूरा भढ़ जाने पर वो बेरों को मेरे पैंड की जब भरने लगी जब दौनों जहें पर बढ़ गई आप कांटों की वज़े से मेरे हाथ खुलने लगी तो मैंने वो डाली छोड़ दी फिर होकर मंदिर की सीडी पर बैठते हो निता ने चहिकते हो का आज तो मज़ा आया और अपनी कभीज की जब से कावज की फिजा में रखता होगा नमप लिखा तो मैंने बेर की जावत का आरंब करते उससे पूछा तो में जगे कैसे पताते हैं कि उसकी मम्मी यहां पास ही कि घर में गांटी से बिलने आखते हैं तब उसने रिखा हमने पहले रुमाल के बेर खतम किये और फिर एक जेप की सपाई की बेर खाते ही हम स्कूल की और लौटने लगे अनीता बीश-वीश में बेर खाकर चोर से चक्टारे लेती तो बिरी हसी निखल जाती है और बुझे ह लगबद चीज को या किसी राज को छुपा कर रखने का अलब आनंद हुआ करता है वैसा यह बदाता हुआ हर्श हमारे अंदर फिलोर ले रहा था कक्षा कि हमने बाकी के बेर सब की नदिगाओं से बचा कर मुस्क्रा मुस्क्रा कर कैसे खाये मैं आप लोगों को शब्दों नहीं बता सकता है अब लगब हम लोग रोजाना ही उस बेर के पेड़ वाले प्लॉट में जाने लगे और चम की बेर खाने लगे निचे जुकाने और संपर कर पक्षल्य रहने का काम मेरा हुआ करता और धेरों को तोड़कर इखटा करने का काम नहीं तकता सिस्त्रियों में द्याव करूणा और दूसरों के कश्ट से द्रवित हो जाने काम शायर जंद भागे इसलिए मेरे काटों से छिले हाथों को देखकर उसकी आपकों में मेरे लिए ममता हुरा स्नेय उमड़ पड़ता वह अच्छे पके मीठे मीठे से लगने वाले बेर चुन-चुन कर मुझे दिया करती और खुद यह कहकर अच्पके बेर नमप के साथ खाती कि लड़कियों को ऐसे ही बेर अच्छे लगते हैं लेकिन दौर ज्यादा दिन नीच लगता दीरे दीरे अन्य बच्चों को भी जगय का पता चल गया जिसकी कारण बेर हमारी हात वाली पहुंच वाली जगय से दूर हो गय है क्योंकि अब हमें पेड़ से तोड़कर खाए बेरों का स्वार पता तो मन जमीन पर मिट्की में गिरे बेरों को खाने की गवाही नहीं देता था और वैसे भी बेरों का मौसम जाने वाला था और हमदाना इंटरवेल में अपने खेल खेले ले लगी जैसा कि मैंने पहले बताए मैं पढ़ने में भुशियार था यानि केंदू में काणा तो अक्सर हिंदी की कच्छा में सर हमें ब्लैक बोर्ड पर बलाकर कटिन शपनी पाया करते हैं और जो विद्यारती नहीं लिख पाता उसे अपनी जेगर पर खड़ा कर दिया आता और जो इतना सही लिख लेता उसे उन सभी बच्चों के गाल पर ठपड़ मारने का लेकिन दीरे-दीरें के चेहरे से जलखने वाले घीट पने को देखकर मेरी जिजक भी जाती रही और मेरे थपड़ थपकी की बालेवस्ता छोड़कर तमाचे की जमारी में कदम रख चुके लड़कियों पर मेरा हाथ अभी में थोड़ा हलका ही पड़ता था जबकि हमारे द्यापा की तरफ से लड़कियों को किसी तरह की रियायत देने के आदेश नहीं थे लेकिन ऐसे ही एक दिन की बात है दौनों पांचवी और छेटी परक्षाओं को मिलाकर तक्रीबन साथ लड़कियों चार लड़किया कुछ कठी शब्दों को लिखने में नाकाम रहे फि लिखे हुए मस्तकों को अपनी योगता और सामर्त्य के तंब से रौंता हुआ स्वैंप साक्षात अर्जिन मतस सिर्धिधन को जा रहा हुए तुर्ण शब्दों को सही लिखते हुए मैंने गर्व बढ़ी निगास से पहले सर्की उठे उनकी आपों में संतुष्टी की च रफाया और सबसे पहले पड़ी लड़कियों में अनीता ना जाने कैसे हम जाने में या किस उनमाद में मैंने ध्यान ना दिया कि मेरे सामने एक लड़की है और उसी ताकत और जोर से करार अत्पड रसी है उसकी तेस हिस्कारी बरिया से मेरे आए आँकों में उसकी तेस्कारी बरिया से मेरे अनमाद की कुमारी एकंदि रफू चक्कर हो ना मैं माफी बरी निगाहों से उसकी और देखा लेकिन अनीता की भराएं आखों में कियोद तिरसकार और कसल अपने मुझे रोग दिया और अपने हाटों को और खुद को दिखा रहा था सर्जबाय अपनी जगर बैठा हुआ मैं मैं महसूस कर रहा था कि ज्यादर तर लोगों की लिगान में मुझ पर दिके हुए कप्षा खत्म होते ही मैंने अनीता से इस बारे में बात करने और सौरी कहने की कोशिश की लेकिन सभी लड़किया तेजी से बाहर चेली थी मुझे वो सौरी कहने का मौका कभी नहीं मिला हाला कि सभी बाकी लड़कियों से बाचीत कुछ अमबाद शुरू हो गयती पर अनीता ने मुझसे कभी बात नहीं सर्दियों के दिन थे और अर्द्वाशिक परिक्षाएं पत्म हो गए थी और उसके बाद की चुपियां ही बहुत सारे लड़कियों लड़कियां में लंगरी टांक लेए थी मैं भी अगना टिफिन कर्थिकर उसमें शामिल हो गया थोड़ी दिर बाद मेरा दावार और मैं एक टांक से भागबार कर सबको आउट करने लगी अनीता भी घेल गई थी मैं उसको आउट करने के लिए बार-बार कोशिश कर रहा था पर वो अपनी पुर्ती और चत्राई से हर बार बच जाती थी अखेरिक कोुणे में में उसे पकड़ने के लिए एक्स्तमसे दाव मारा पर उसे तो नहीं पकड़पाया उसकी शर्ठ का कndra मार मेरे हाथ में आकी और बचुने में उसकी शर्ट का उपर कही बटनी टूटे गया मैंने तुर्ण शर्ट छोटा लेकिन सेकेंड के 106 हिस्स् अनीता के एक हाथ से उस बटन वाली जगे को पकड़े वे कख्षा में चली गए मुझे लगा जैसे मेरे मुँ में कच्चे टमाटर का रस फुल गया धड़कर मानों ठैर सी गई सब की लिगाहें और फुसुसाहट मेरी हापों में उबढ़ते सहलाब को उत्ते जित कर रहे थे मैंने भी कख्षा के प्रस्तान किया और बताने की जरुवत नहीं है कि मैंने अगले दो घंटे उस कख्षा में कैसे बिता है लेकिन उस दिन मुझे अंदाजा हुआ कि शरीर पर पढ़ने वाली मान इतना घहरा चोट नहीं करती जितना मन पर आत्म संबान पर नहीं चोट करती और ग्यदी वा पीड़ा उस व्यक्ति द्वारा दी गई है जिसे आप स्नेव करते हैं तो मन के भीतर पहता प्रेम का जर्ना सूकते देर नहीं है इसके बाद फिर कभी न मैंने अहीडा से बात की न उसने मेरी तरफ देगा और न मैंने जीवन में कभी उत्में सौधिस्ट प्रेट है शुक्र